कहते हैं अंधेरे में तो परछाई भी साथ छोड़ जाती है। कुछ ऐसा ही हुआ है पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान की खुफिया बातचीत, हिना रब्बानी की सीक्रेट फाइल, ये सब कुछ अमेरिका ने चुरा लिया है। आखिर अमेरिका तक कैसे पहुंच गई इन दोनों के बीच की बातचीत? बेचारी हिना रब्बानी एक तरफ रूसी विदेश मंत्री मजाक बना रहे हैं तो दूसरी तरफ अमेरिका उसकी फाइल चुरा रहा है। जानेंगे उस फाइल में क्या था, चीन और अमेरिका के बारे में ऐसा क्या कहा था हिना रब्बानी खार ने। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन में जीएसपी प्लस, यहाँ पर भी अब बहुत बड़ा झटका लग गया है पाकिस्तान को। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इस वक्त पाकिस्तान की स्थिति बहुत बुरी है। ये बात तो एकदम से सही है कि अमेरिका न तो अपने दोस्तों पर पूरा तरीके से भरोसा करता है और न दुश्मनों पर। दोनों के ही पास अपने जासूसों को जरूर छोड़ता है कि तुम्हारे मन में चल क्या रहा है ये हमें पता चले। पाकिस्तान के साथ भी कुछ ऐसा हो गया है। पाकिस्तान के मामले में तो अमेरिका और भी ज्यादा सतर्क रहता है, क्योंकि पाकिस्तान ने एक बार नहीं कई बार अमेरिका को धोखा दिया और करीब 20 साल तक ये सिलसिला चला कि अमेरिका जानबूझकर समझकर कि पाकिस्तान हमें धोखा दे रहा है, पाकिस्तान के चंगुल में फंसा रहा और पाकिस्तान को करोड़ों डॉलर देता रहा। लेकिन अब की सामत आ गई है हिना रब्बानी पर। वैसे आपको याद होगा हमने आपको सर्गेई लावरोव और हिना रब्बानी का एक वीडियो दिखाया था जिसमें ये मीटिंग के लिए पहुंची थी ताशकंद में और यहाँ बायलेटरल मीटिंग होनी थी, द्विपक्षीय मीटिंग होनी थी। ये बेचारी अकेली एक प्रतिनिधि के साथ थी, तो वहीं रूसी विदेश मंत्री कई सारे प्रतिनिधियों के साथ थे और रूसी विदेश मंत्री ने मजाक में ही पूछ लिया कि तुम्हारे बाकी टीम के मेंबर कहाँ गए। बस इस मैडम को इतना बुरा लगा, इन्होंने तो पहले जवाब दिया कि हमारे पास बड़ी टीम नहीं है, छोटी ही टीम है। फिर ये टेबल में बिना बातचीत के ही उठकर निकल गई। जहां एक तरफ रूस ने अपमानित किया तो वहीं दूसरी तरफ इसकी एक फाइल चुरा ली गई है और कहा जा रहा है कि चचा बाइडेन ने इसकी फाइल चुराई है। अब उस फाइल में था क्या? पहली बात तो ये कहा जा रहा है कि अमेरिका घर बैठकर बड़े आराम से शहबाज शरीफ की सारी खुफिया बातचीत सुनता है। और दूसरी बात ये कही गई कि हिना रब्बानी खार एक फाइल बनाकर उसमें बातचीत कर रही थी। इसमें एक इंटरनल मेमो था। इस मेमो में क्या था? इस मेमो में ये बात कही गई थी कि पाकिस्तान अमेरिका और चीन के बीच में फंस गया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की स्थिति बहुत गंभीर है। और आपको बता दें ये मेमो कोई ज्यादा दिन का नहीं, मार्च महीने का है, जिसमें हिना रब्बानी खार ने ये कहा कि पाकिस्तान के पास अब रास्ता नहीं है, पाकिस्तान चीन और अमेरिका के बीच से नहीं निकल सकता है। इन्होंने एक फाइल बनाई थी, उस फाइल का नाम रखा था पाकिस्तान के पास मुश्किल विकल्प। इस टाइटल के साथ वो सारी चीजें लिख रही थी कि कैसे पश्चिमी देशों के खिलाफ अगर आप जाते हैं तो भुगतान करना पड़ेगा, चीन के खिलाफ जाते हैं तो भुगतान करना पड़ेगा, अगर अमेरिका के साथ रिश्ते अच्छे करने चाहोगे तो जो हमारा रियल रणनीतिक भागीदार है उसके साथ रिश्ते खराब हो जाएंगे। अब हिना रब्बानी खार का सीक्रेट मेमो कैसे लीक हुआ, अमेरिका के पास कैसे पहुंचा, इसके सोर्स के बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं है। लिहाजा अब पाकिस्तान में सवाल ये उठ रहे हैं, अमेरिका की जड़ें पाकिस्तान शासन के अंदर कितनी गहरी हैं कि इतनी गोपनीय चीजें भी उड़ा लेता है अमेरिका। वैसे आपको बता दें, शहबाज शरीफ ने सीक्रेट मीटिंग की थी 17 फरवरी को और ये सारी बातें अमेरिका को पता है। अब जाहिर सी बात है, आईएमएफ का जो ये रूप बदलता हुआ देख रहे हैं ना, ये इसीलिए देख रहे हैं क्योंकि अमेरिका जान गया है पाकिस्तान चीन का साथ देगा न कि अमेरिका का साथ देगा। जैसा कि हिना रब्बानी खार खुद कह रही है कि हमारा रियल पार्टनर जो है वो हमारा China है और हम China को दुखी नहीं कर सकते हैं। तो अमेरिका के सामने क्या सिर्फ पैसे लेने के लिए हाथ फैला रहा है अमेरिका? इसीलिए कहा जाता है कि इसने टाइट कर दिया आईएमएफ को और जिसकी वजह से पाकिस्तान अभी तक झूल रहा है। वैसे आपको बता दें, पाकिस्तान जो झूल रहा है ये झूलना अभी और भी ज्यादा बड़ी मुसीबत लेकर आएगा। स्थिति ऐसी हो गई है कि China की तरफ से भी लताड़ मिल रही है और जो ये लीक डॉक्यूमेंट है जो साफ-साफ बता रहा है कि हम सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा देख रहे हैं, उससे अमेरिका और यूरोपीय देश भी आहत है। खैर, आपको बता दें, कहा जा रहा है कि इस वक्त रूस से एक टैंकर निकलकर आ रहा है पाकिस्तान के लिए और ये डिस्काउंटेड तेल है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो रूस और पाकिस्तान के बीच डिस्काउंटेड तेल का व्यापार चलेगा। हालांकि ये व्यापार काफी लंबा चलेगा नहीं, आर्थिक तौर पर इतना मजबूत ही नहीं है पाकिस्तान कि बहुत लंबा इस खेल को चला सके। लेकिन हाँ, ये तेल के टैंकर भारी पड़ने शुरू हो चुके हैं पाकिस्तान के ऊपर। 30 दिन पहले की एक खबर थी जिसमें यूरोपीय यूनियन ने एक बड़ा अच्छा काम किया था और ये संकेत दिया था पाकिस्तान को कि हम तुम्हारे साथ खड़े हो रहे हैं। इन्होंने ये किया था कि जो dangerous high risk third countries की लिस्ट थी उस लिस्ट में से पाकिस्तान को निकाल दिया। पहले पाकिस्तान को एक लिस्ट में रखा गया था जिसमें कहा गया था कि ये ऐसा देश है जहां पर अगर आप पैसे लगाते हो तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। तो यूरोपीय देश पाकिस्तान के अंदर पैसे लगाने से हिचकते थे। एक महीने पहले यूरोपीय यूनियन ने ये काम किया कि इन्हें इस लिस्ट से बाहर कर दिया। लिस्ट से बाहर करना पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी थी, क्योंकि अब कम से कम ये बात तो आ गई कि यहाँ पर निवेश किया जा सकता है। भले पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि जल्दी दुनिया के देश यहाँ पर निवेश नहीं करना चाहेंगे। तो वहीं ये बात भी होने लगी पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के बीच कि हम आपस में मिलकर काउंटर टेररिज्म फोरम बनाएंगे, यानी कि आतंकवाद को मिटाने के लिए एक फोरम बनाएंगे। बड़ा अजीब सा स्थिति है। एक ऐसा देश जिसने जिंदगी भर आतंकवादियों का भरण पोषण किया, आतंकवादी पैदा किए और दुनिया भर में सिर्फ और सिर्फ आतंकवादियों को भेजा, वो देश एक टेररिज्म के खिलाफ एक संस्था बनाएगा। पर ये सारे दाव काम आते हुए नहीं दिख रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जीएसपी प्लस को लेकर अब यूरोपीय यूनियन ने कह दिया है कि अब बहुत मुश्किल है। कहा जा रहा है कि निन्यानवे प्रतिशत यूरोपीय यूनियन ने तय कर लिया है जीएसपी प्लस से पाकिस्तान को निकालकर बाहर करना, और जल्द ही इसका ऐलान भी हो जाएगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।